हेलो बच्छो आज हम लोक class 12 में matrices को complete करेंगे देखो सबसे पहले matrices होती क्या है तो matrices जो आपके पास होती है वो फॉर्म होती है कुछ numbers होते हैं ठीक है जिसको rectangular way में arrange किये वह रहते हैं यह से मालो मैंने एक rectangular का एक save बनाया हुआ है और यहां पर मैंने कुछ नमबर को लिख दिया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, और इसको मैंने क्या किया, कैपिटल A से इंडिकेट किया, तो वो आपके पास एक मैट्रिक्स बन गया, यहां पर A यह मैट्रिक्स को, अब देखों, मैट्रिक्स को रिप्रिजन करने की बाद हम लोग समझते हैं, कि order of matrix क्या होती है, और आप किसी भी matrix के लिए order लिखना चाहोगे, इस order का मतलब क्या होता है, order का मतलब होता है, कि आपने जो matrix बनाई है, आपने उसमें कितना row लिया है और कितना column लिया हुआ है तो अगर हम इस matrix को देखेंगे तो हमने यहाँ पर one row, दो row यानि मैंने यहाँ पर दो row को लिया हुआ row का मतलब horizontal line, आप यहाँ पर दो horizontal line को draw कर सकते हो मतलब यहाँ पर number of row कितने two है, आपने इस matrix के अंदर कितने columns लिया है तो दिखें एक column यहाँ पर भी हो सकता है और एक column यहाँ पर भी हो सकता है यानि जो vertical line जो draw कर सकते हो आपके पास column है यानि कि number of column कितने हो जाएंगे तो three हो जाएंगे अब देखो, representation, हम लोग एक matrix को कैसे represent करते हैं, ठीक है तो देखो बता रहे हो, इसको represent कैसे किया जाता है जैसे आपको मालनों किसको इतना नहीं लिखना, इसको sort में आपको लिखना है तो आप एक matrix को A लिखो, ठीक है, और A रिप्रेजेंट करता है क्या क्या है, A, I, J यहाँ पर A, I, J क्या है, A, I, J आपको बता रहा है कि कुछ, जो आपने यहाँ पर elements लिखा हो, जो आपर number लिखे हैं, उसी को वो represent कर रहा है I, J का मतलब क्या है, आपने इस number को किस row, किस column में लिखा हो है यह इंडिकेट कर रहा है, I का मतलब किस row में रखा गया, J का मतलब किस column में रखा गया और M by N, M by N का मतलब बच्चो, M by N होता है, order of matrix, मतलब इस matrix का order क्या है तो यह shortcut किसी भी अगर आपको matrix को represent करना है, तो ऐसे represent कर जाता है यहाँ पर A का represent कर रहा है, number of elements, sorry, elements को represent कर रहा है, कौनसे elements है I, J का मतलब है कि वो जो elements है, उसका position क्या है, किस row, किस column के अंदर है ठीके, और यह M में रखा पुरा जो आपके पास matrix है, उसका order क्या है जैसे example मालो में यहाँ पर देती हूँ, जैसे मालो कि मैं एक matrix को draw कर रहे हूँ, A is equal to यहाँ पर जो matrix होगा बच्चो, वो first row, first column का होगा, इसे मिसको sort में 11 लिखते हैं 11 का मतलब है कि first row का है, first column का है, यहाँ पर आप जो भी elements को लिखोगे, A12 लिखोगे क्यों, क्योंकि यह first row का है, second column का है, ठीक है, first row लिखते हैं, second column लिखते हैं अगर आप यहाँ पर one three लिखोगे, next row भी लिखोगे, क्योंकि यह first row में है, लेकिन third column में आ चुका है, इस तरह से आपका बढ़ते हुआ रहेगा इधर अगर आप निचे लिखोगे, यह तो second row में आ गया, तो आप second row, first column लिखोगे, यहाँ पर क्या लिखोगे, second row, second column, second row, third column, ठीक है, अगर मुझे यहाँ लिखना होगा तो हम क्या लिखेंगे, third row, first column, third row, second column, third row, third column, इस तरह के से final अगर हम चेक करें किस matrix का order कितना हो अगर बच्चो, तो इसमें मैंने three row लिखा हुआ है, three column लिखा हुआ है, तो इस matrix का order हो जागा, three by three हम लिखेंगे, ठीक है, तेक matrix क्या होता है, उसके order को कैसे represent करते है, और किसी भी matrix को कैसे उसके elements को represent करते है, यह हमारे पास form हो गया, चलो हम दो देखते हैं, types of matrices, matrices हमारे हमारे पास ऐसे तो बहुत सारे matrix के types होते हैं, आप लोग basic चीजे दिखते हैं कौन-कौन से हैं, सबसे पहले first देखो matrix के अंदर, सबसे पहले हम लोग बोलेंगे कि हमारे पास types के अंदर जो आती है, वो row matrix होती है, row matrix, row matrix किसे कहते हैं बच्चो, row matrix का मतलब होती है कि वैसे matrix जिसमें only one row हो, जिसमें सिर्फ एक ही row हो, उसको बोलते है row matrix, जैसे देखो, one, two, three, how many rows, तो आप बोलोगे कि इसके अंदर एक ही तो रोज दिखने है, क्योंकि आप इसके अंदर एक हो horizontal line draw कर सकते हो, यह one, लेकिन इसका order क्या होगा बच्चो, तो first row है, लेकिन column तेहाँ पर three में draw कर सकते है, one by three, तो जिस matrix के अंदर सिर्फ one row होंगे, उसको बोलोग क्या बोलते है, row matrix बोलते है, ठीक है, फिर देखो, column matrix, क्योंकि से कहते है, तो column matrix का मतलब यह होता है कि, वैसे आपके पास matrix, इसमें क्योवल एक ही column हो, जैसे मैं अगर 20 चे रिप्रेजेंट कर column of matrix कितना हो जाएगा आप पर, one हो जाएगा, इसलिए इसको हमनों column matrix करते है, अब देखो बच्चो third, third आपके पास होता है square matrix, square matrix किसे कहेंगे बच्चो, तो square matrix नाम से इंके लिए रहे, square, square तो तो तभी हो सकता है, जब एक rectangular को square बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, उस इसमें number of rows भी 2 है, column भी 2 है, इसलिए यहाँ पर order 2 by 2 हो जागा, और एक square matrix बन जाएगा, तो square matrix का मतलब इसमें number of rows and column से मुझा हो जागा, एक square matrix बन जाता है, देखो square matrix की बात आता है, diagonal matrix, diagonal matrix देखो हम किसे कहते हैं, fourth number हमारा है diagonal matrix, तो diagonal matrix को समझने से पहले आपको diagonal elements को जान क्या होता है, तो देखो, अगर मालो मेरे पास की square matrix है, ज्यसमें मालो क्या आपर को square matrix है, मैंने A11 लिखा, A12 लिखा, A13 लिखा, A21 लिखा, A23 अ31 मैंने लिख दिया, A32 लिख दिया, A33 सब से परे डियांगनल मैंट्रिक्स क्या होती है ? जसली इसलेमन की रो और कॉलम होजाए... जैसे यह 1st row 1st column के अंदर है, 2nd row 2nd column के है, 3rd row 3rd column के अंदर है, तो diagonal of जो आपके पास elements होते हैं, उसके अंदर क्या होते हैं, वो आपके पास होते हैं AIJ, ठीक हैं, पहली बात AIJ के एक वन होगे, ध्यान रखेगा इसको, और यह जो आपके पास AIJ होंगे, यहाँ पर आपके पास row columns same होंगे, क्योंकि आप तो जानते हैं, यह तो diagonal matrix है, तो sorry, diagonal matrix अब तभी आप निकाल सकते हैं, जो वो square matrix होगे, दूसरी बात row और column है आपके same होनी चाहिए, और I is equal to होनी चाहिए, जे, तभी वो diagonal elements बन सकते हैं, ठीक है, अब diagonal elements के बाद हमनो क्या देखते हैं, diagonal matrix के इन diagonal elements को छोड़के, अगर आप यहाँ पर other elements को zero put कर देते हो, यह जो आपके पास matrix होता, इसको diagonal matrix कहते हम लोगे, जैसा अगर मुझे लिखना होगा diagonal matrix को, तो सौट में ऐसे भी इसको लिख सकते हैं, यहाँ पर सौट में diagonal लिख सकते हो, और यहाँ पर आप अब आप अब मुझें देखते हो, इसकेलर matrix किसे कहते हैं, देखो बच चलो, next आपके पास है, 5 नमर्स होचका हमरे पास, 6 नमर्स में है, इसकेलर matrix, इसकेलर matrix किसे कहेंगे, तो smashed matrix के अदर आपके पास होता है, जैसे माल लिखित आप पास अगा एक matrix है, इस matrix में पहले तो याद अठना ह एक स्क्वार मैट्रिक्स के लिए होता है, यानि कि आप नमबर ओफ रोज इकवल टू होंगे नमबर ओफ कॉलम्, यह तो पहले होना चाहिए आपके पास, उसके बाद सेकेंड बार में हमें क्या करना होगा, सेकेंड बार में देखोंगें आपर मुझे कुछ एलिमेंट्स ल जिरो, उसे हम लोग एसकेलर मैट्रिक्स कहते हैं, जैसे इसको उनमों सॉट में क्या लिए सकते हैं, ए आई जे, इस इकवल टू जिरो, विन, आई नॉट इकवल टू जे, जिसमें आई जे आपस में इकवल ना हो, मत्तब रो कॉलम यहां पर इकवल नहीं होता है, तो इस जिरो भी हो सकती है, ठीक है, तो यह जिरो मैट्रिक्स भी हो सकती है, यह स्कलेर मैट्रिक्स, तो इसके बाद एक और अनों टॉपिक पढ़ते हैं, इसका नाम है आई इंटिटी मैट्रिक्स, यह भी एक निक्स टाइप ऑफ मैट्रिक्स है, आई इंटिटी मैट्रिक्स और sort में unit matrix पे आप बोल सकते हों देखो unit matrix क्या होती है unit matrix में जो diagonally जो elements होती है वो one होती है ठीक है और other सारे elements क्या होते है जिरो होते है यह हमारे डाइगल यह हमारे पास एक unit matrix होती है तो unit matrix को मेलोग basically A से नहीं I से रिप्रेजेंट करते है ठीक है और I is equal to अपके पास कभी-कभी आप देखोगे कि यह questions के अंदर I3 लिख दिये जाता है I2 लिख दिये जाता है तो I2, I3 का मतलब है कि I2 का मतलब होगे कि 2 order के है 2 order के मतलब है जो आपके पास diagonal इसमें 2 row 2 column होगे और diagonally 1 होगे मतलब आप इसको अधर combine करते होगे तो यह दो order के हो जाएंगे I3 का मतलब होता है 3 order के होगे मतलब diagonal elements यह आपके पास होगे यहाँ पर तीनों आपको 1 देखेंगे अधर सारे 0 हो जाएंगे तो यह आपके पास एक unit matrix होती है में इसके साथ साथ एक होता है आपके पास null matrix देखो अच्छे लोग null matrix किसे कहता है हम लोगे null matrix null matrix null matrix या इसको sort में आप 0 matrix पी बोल सकते हैं तो null matrix का मतलब यह होता है कि अगर आपके पास एक matrix हो matrix यह डिपेंड नी करता है कि he square matrix हो कोई कोई jewelry matrix आप के पास और वहाँ पर सारे elements अगर आपने 0 सपीच के दुझे तो wordt हो जाएगी ऑकल उसके बाद Pretिमाट्रिक्स के बाद आपके पास आते हैं इक्वल मैमेट्रिकस थे कोगा और इकिस के Opportunity वुसकन में वारा वाला वित्त सब्सक्रेख सेखर आए क्या होती है कि युद्धि दों इंत्रीक्स को देख लो कि यह वह कंप्रेबल नियुक्र सकते हैं जब उसके औरडर सेम होंगे और सेम होंगे तभी वह औरडर मैटिक्स हो सकती है जैसे यहाँ पर मैंने 1, 2, A, E, B, कुछ भी लिख्स दिया, 3, 4, 5, 6, क्या यह comparable matrix है, तो यहाँ पर comparable matrix है, क्यों क्योंकि यहाँ पर order same होगा, same number of order होगे, तो same बोलेंगे, comparable matrix है, अब इसके बाद last हुन्हों देखते है, equal matrix के से कहते हैं, तो देखो, equal matrix क्या होता है, equal matrix का मतलब यह है, कि आपके पास 2 matrix को, अगर आप equal matrix बोल सकते हैं, तो पहले आपको comparable matrix होनी चाहिए, 2 comparable matrix are equal matrix, देन दिर coefficient are equal, जैसे कि पहले तो वो equal matrix के लिए, तो पहले तो comparable matrix होनी ही चाहिए, अगर 2 comparable matrices के, अगर coefficient भी सारे सेम हो गए, तो वो equal matrix हो जाएगी, जैसे कि मालनों कि अगर मेरे पास, 1, 2, 3, B है, और मैं कहा रही हूँ कि, 1, 5, sorry, 1, 2, C, 2 है, और मैं बोल जहीं कि, यह दोनो comparable matrix, यह दोनो equal matrix है, comparable तो खहर हैं, यह equal matrix है, तो equal matrix यह तभी होगे, जब यहाँ पर, आपके पास coefficient, दोनों तरफ सेम होगे, coefficient का मत्तब है, कि जिसरा इस column है, present यहाँ पर है, सेम रोग, सेम गॉलम प्रेजेंट यहाँ पर भी होने चाहिए, और से coefficient सेम होने चाहिए, तो आप चेक कर लो, अगर एक्वल मैट्रिक्स है, तो 1,1 के कोणना चाहिए, 2,2 के कोणना चाहिए, यहाँ पर 3, C के के कोणना चाहिए, मतलब C is equal to 3 हो जाएगी, और B होने चाहिए 2 के एक्वल, तो इसको में बोलते है, एक्वल मैट्रिक्सेज, ठीके, तेक्यू